Surface tension, surface क्या होती है, टेंशन क्या होती है? तो surface tension मतलब कुछ ना कुछ खिंचाव है, सरफेस के बीच में कुछ खिंचाव है। अब ऐसा होता क्यों है? अच्छा, पहली बात तो अगर हम सरफेस किसे बोलते हैं तो जो किनारे के, अगर मान लो हमारे पास ये लिक्विड की इस तरीके से क्यूब क्यूब है, तो किनारे वाले मॉलिक्यूल्स को हम बोलते हैं भाई ये हमारे पास सरफेस के मॉलिक्यूल्स हैं। तो बीच वाले मॉलिक्यूल्स को क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं ये हमारे बल्क वाले मॉलिक्यूल्स हैं, है ना। सरफेस वाले मॉलिक्यूल्स कुछ अलग होते हैं, बल्क वाले मॉलिक्यूल्स। ऐसा क्यों होता है? मान लो अगर मैं किसी बल्क मॉलिक्यूल की बात करूँ जो कि हम बीच में कहीं पर है, ठीक है, ये है हमारा बल्क वाला मॉलिक्यूल। इसके ऊपर क्या होगा तो देखो हमारे पास जितने भी ये पार्टिकल्स होते हैं सबके सब मॉलिक्यूल आपस में अट्रैक्ट करते हैं एक दूसरे को। अगर ये आपस में अट्रैक्ट नहीं कर रहे होते तो साथ में क्यों रहते? इधर जाता, इधर जाता, इधर जाता, इधर जाता, फिर गैस बन जाती है हमारे पास। ये सारे के सारे एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। अच्छा, इसके चारों तरफ बहुत सारे इस तरीके से मॉलिक्यूल्स हैं और हो सकता है कि एग्जैक्टली बराबर नंबर ना हो, लेकिन आसपास वाले देखोगे तो हर तरफ आपको दिखेगा बहुत सारे हैं यार, हर तरफ मॉलिक्यूल ही मॉलिक्यूल है। तो उसके ऊपर चारों तरफ जो अट्रैक्शन का फोर्स लगता है, इस तरीके से अट्रैक्शन के इसके पास फोर्सेस लगते रहते हैं और हर दिशा में फोर्सेस बराबर होते हैं। ये होता है इक्विलिब्रियम पे। ऑल राइट, इसको कहीं और जाने की ऐसे चाह नहीं होगी ना, ये नहीं चाहेगा कि यहाँ चले जाऊँ, क्योंकि यहाँ पे भी हर तरफ फोर्स लग रहा था अट्रैक्शन का, यहाँ वाले को भी हर तरफ फोर्स लग रहा है अट्रैक्शन का, तो वहाँ जाने का कोई सेंस नहीं बनता। लेकिन अगर मैं सरफेस वाले मॉलिक्यूल्स की बात करूँ, जैसे इस कोने वाले मॉलिक्यूल को मैंने पकड़ लिया, अब देखो इसके इधर भी मॉलिक्यूल है, इधर भी मॉलिक्यूल है, इधर भी मॉलिक्यूल है, बाकी साइड में तो मॉलिक्यूल्स ही नहीं है। अगर इसके लिए मैं फोर्सेस की बात करूँ तो इस पर एक फोर्स इधर लग रहा होगा, एक इधर लग रहा होगा, एक इधर लग रहा होगा, इस तरीके से फोर्सेस लग रहे होंगे। तो अब ये चाहता है कि यार मैं अंदर की तरफ आ जाऊँ, तो ये अंदर आने की कोशिश करेगा और यही होता है surface tension. सरफेस इस तरीके से रहना नहीं चाहिए, वो चाहेगा ये वाला अंदर आ जाए, तो इवेंचुअली फिर ये इस तरीके से कर्व्ड हो जाती है। और हमारे पास यहाँ पर इस तरीके से मान लो अब ये रीअरेंज होकर के सारे इस तरीके से बन गए, है ना, ये सारे के सारे रीअरेंज होकर ऐसे आ गए। अब बोलोगे क्या अब इसके फोर्सेस बैलेंस हो गए हैं? नहीं, फोर्सेस अभी भी इसके बैलेंस नहीं हुए। कैसे नहीं हुए? अब मान लो मैंने इस वाले मॉलिक्यूल की बात कर लेता हूँ, इसका मैं यहाँ पर डायग्राम बना रहा हूँ। पहले तो मैं जिसका डायग्राम बना है वो वाला दिखा दूँ। ये इसका डायग्राम था, ये इस वाले का डायग्राम हम यहाँ बना रहे हैं। इसके ऊपर देखो ये बोलेगा कि भाई मेरे इधर सारे मॉलिक्यूल ही मॉलिक्यूल भरे हुए थे पूरे में, तो ये सब मुझे आपस में खींच रहे होंगे। कोहेसिव फोर्स बोलते हैं इसको। तो इस पर इधर भी फोर्स लग रहा होगा, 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 इधर भी फोर्स लग रहा होगा। तो कहाँ ये इक्विलिब्रियम है? ये भी नहीं है इक्विलिब्रियम में। तो ये भी चाहता है इन सभी का आप नेट इक्विवेलेंट निकालो, तो ये दोनों तो कैंसिल आउट हो गए, इन दोनों का भी इधर कुछ हमारे पास नेट फोर्स हम देखते हैं भाई ये चाहता है कि ये अंदर आ जाए, हमारे पास एफ इस तरफ लग रहा है।
तो ये अंदर आने की कोशिश करेगा, अंदर आने की कोशिश करेगा इस तरीके से। सारे के सारे आप देखो, सारे के सारे मॉलिक्यूल्स जो सरफेस वाले हैं वो चाहते हैं कि यार हम अंदर आ जाए, सारे के सारे इस तरफ अंदर आना चाहते हैं। तो इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब इसको ध्यान से देखो ये कैसा दिख रहा है। ऐसा नहीं दिख रहा हमारे पास इस तरीके से थोड़ा सा पानी था उसके ऊपर बहुत सारा इस तरीके से फोर्स लग रहा है, है ना। एग्जैक्टली यही होता है। और किसी चीज़ के ऊपर आप ऐसे चारों तरफ से फोर्स लगा दो तो उसका प्रेशर बढ़ जाता है। एग्जैक्टली यही होता है यहाँ भी, अंदर हमारे पास प्रेशर कुछ ज़्यादा हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हमारे पास बाहर यहाँ पर है प्रेशर पी, तो अंदर अब थोड़ा सा प्रेशर बढ़ता है, पी प्लस डेल्टा पी इस तरीके का हो जाता है। अब क्योंकि यहाँ पर हमारे पास प्रेशर अलग अलग है, यहाँ पर देखो इस मॉलिक्यूल से अगर मैं बात करूँ तो बोला यार हमारे पास कोहेसिव फोर्सेस तो इस तरीके से लग रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा फोर्स प्रेशर डिफरेंस के कारण उल्टे डायरेक्शन में हमारे पास लगेगा इस तरीके से, है ना। इस तरफ लग रहा होगा मेरे पास force due to delta P, ठीक है। तो अब ये इक्विलिब्रियम में आ सकता है और एग्जैक्टली यही चीज़ होती है। हम इवेंचुअली कैलकुलेट भी करेंगे डेल्टा पी की वैल्यू कितनी आती है, लेकिन सरफेस किस तरीके से काम करती है ये हमें समझना चाहिए। अब देखो यहाँ पर एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसी को बोलने का एक दूसरा तरीका भी होता है। क्या तरीका होता है? देखो भाई हमारे पास यहाँ पर इस तरीके से मान लो एक क्यूब थी, क्यूब का एरिया कितना होता है? एरिया होता है इसका ए क्यूब। अगर हमारे पास लेंथ इस तरीके से ए है, एरिया नहीं सॉरी ये तो वॉल्यूम लिख दिया मैंने, इसका एरिया जो हो जाता है, एरिया की वैल्यू आ जाती है हमारे पास, आ, ये आ जाएगा सिक्स टाइम्स ए स्क्वायर इस तरीके से। फिर यही जो वॉल्यूम है ये जब हमारे पास इस तरीके से एक स्फेरिकल शेप ले लेता है तो हम देखते हैं कि इसका जो सरफेस एरिया है वो थोड़ा रिड्यूस हो जाता है, है ना। यहाँ से हम आते हैं, हमारे पास रेडियस आर के बराबर है, तो हम क्या देखेंगे, पहली बात तो इसका वॉल्यूम सेम रहता है, है ना, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स तो उतने ही है, वॉल्यूम सेम रहता है। तो मैं लिख सकता हूँ भाई हमारे पास जो वॉल्यूम था वो सेम रहता है, इसको लिख देते हैं वॉल्यूम रिमेन्स सेम। कैसे हो जाएगा, इधर था वॉल्यूम ए क्यूब, दूसरी तरफ हमारे पास वॉल्यूम है लेट से four by three pi r cube, ठीक, इस तरीके से दोनों वॉल्यूम सेम रहते हैं। लेकिन अब आप इसके हिसाब से एरिया चेक करोगे तो पहले मेरे पास एरिया कितना था, सिक्स ए स्क्वायर, अब मेरे पास एरिया कितना आ जाएगा, अब मेरे पास एरिया आ जाता है फोर पाई आर स्क्वायर. और यहाँ पे आप देखोगे कि हमारे पास एरिया कम हो चुका है। तो surface tension को इस तरीके से बोल दिया जाता है कि सरफेस अपने आप में इस तरीके से फोर्सेस लगाती है, surface tension कुछ इस तरीके से काम करती है कि भाई वो अपना एरिया मिनिमाइज करने की कोशिश करती है। और किसी भी गिवन वॉल्यूम पर जो मिनिमम एरिया आता है वो एक स्फीयर में आता है, इसलिए सरफेस चाहती है कि वो एक स्फीयर बन जाए इस तरीके से, परफेक्ट स्फीयर। इसलिए हम पानी की जब बूंदें देखते हैं हवा में, है ना, तो वो अपने आप को ऐसे क्यूब बना के नहीं रखते, ऐसे कोई अजीब सा ट्रायंगुलर टेट्राहेड्रल बना के नहीं रखती वो, ठीक है। सारे के सारे मॉलिक्यूल इकट्ठे हो जाते हैं, हमारे पास गोल पानी की बूंद इस तरीके से बन जाती है। Surface tension tries to minimise the surface area, इसको भी हम लिख सकते हैं। और अब देखते हैं surface tension को नापा किस तरीके से जाता है।
Surface tension को विजुअलाइज करने की कोशिश करते हैं। देखो surface tension को लिखा जाएगा, अगर उसे मेजर करने जाएंगे तो हमारे पास आता है कुछ फोर्स पर यूनिट लेंथ, उसको बोला जाता है surface tension. तो जैसे मान लो हमारे पास इसमें एक क्यूब में पानी भरा हुआ है, अब कौन सा फोर्स और कौन सी लेंथ, किसकी बात हो रही है यहाँ पर? तो देखो हमारे पास यहाँ पर एक पहली बात तो सरफेस ढूंढो पानी की, यहाँ पर हमारे पास सरफेस है। अब इसमें कौन सी पर यूनिट लेंथ और कौन से फोर्स की बात हो रही है? तो अगर मैं यहाँ पर एक हाइपोथेटिकल इस तरीके से लाइन खींच दूँ, पहले तो एक लाइन खींचूंगा मैं इस तरीके से, ये मान लो मैंने लाइन खींच दी, इस लाइन के ऊपर फोर्सेस लग रहे होंगे और किस दिशा में लगेंगे, सरफेस के अलोंग वो फोर्स लगता है, ठीक है भाई। तो यहाँ पर इस लाइन पे इधर कुछ फोर्स लग रहा होगा ऐसे, और सिमिलरली अब ये सरफेस इस तरफ फ्लो तो नहीं होके जा रही है, वो जो हमने हाइपोथेटिकल लाइन बनाई थी, तो उस पर इधर भी इतना ही फोर्स लग रहा होगा टोटल। हमारे पास फोर्स का मैग्नीट्यूड आ जाएगा कुछ, और हमारे पास इस लाइन की कुछ लेंथ होगी, है ना। हम यहाँ से लिख सकते हैं surface tension T is known as force per unit length. इस तरीके से surface tension को डिफाइन किया जाता है। या फिर एक्चुअली हमें कई बार कैलकुलेशन करनी होती है फोर्स की, तो हम क्या करते हैं, हम लिख देते हैं भाई फोर्स की जो वैल्यू आएगी, force will be equal to surface tension T times L. और यहाँ पे जो surface tension टी होती है ये उस लिक्विड की प्रॉपर्टी होती है, एक कांस्टेंट होता है ये, ठीक। अब देखो हमारे पास यहाँ पर मान लो इस तरीके से एक वायर का स्क्वायर बना हुआ है और उसको मैंने बबल वाले पानी में डुबो करके इस तरीके से निकाल दिया। तो यहाँ पर हम देखते हैं इस तरीके से एक थिन फिल्म बन जाती है, बेसिकली हमारे पास सरफेस बन जाती है, ठीक है। तो वो सरफेस क्या चाहेगी कि यार सरफेस एरिया कम करो, वो इसको इधर खींचने की कोशिश करेगी, इसको इधर खींचने की कोशिश करेगी, इसको इधर खींचने की कोशिश करेगी, इसको इधर खींचने की कोशिश करेगी। हम जानना चाहते हैं, लेट से मेरे पास ये वाली एक लेंथ है इस तरीके से जो वायर है, है ना, ये है लेंथ एल, और इसके ऊपर कितना फोर्स लग रहा है ये मैं जानना चाहता हूँ। देखो अब मैं इसी का क्रॉस सेक्शन अगर मैं जूम इन करके आपको बनाऊँ तो यहाँ पे कुछ ऐसा क्रॉस सेक्शन हमें देखने को मिलता है। ये हमारा वायर है और इसके ऊपर कुछ इस तरीके से मॉलिक्यूल होंगे पानी के। यहाँ पे भी बहुत सारे मॉलिक्यूल हैं, लेकिन ये बल्क वाले मॉलिक्यूल हो गए, हमें सरफेस वाले मॉलिक्यूल देखने हैं। अब यहाँ पे कुछ अजीब सा होता है ना, ये मॉलिक्यूल आपस में किस तरीके से फोर्स लगाते हैं, क्योंकि ये दोनों अलग अलग मटेरियल हैं। ये हमारा स्टील का हो गया मान लो, ये हमारा पानी है, इनके बीच के इंटरेक्शन मुझे नहीं पता कैसे काम करेंगे। सिमिलरली सेम चीज़ यहाँ हो रही होती है, यहाँ भी हो रही होती है। तो इस जगह पे अगर आप देखोगे तो थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा विजुलाइज करना। लेकिन एक काम करूँ मैं कि यहाँ पर देखूँ तो यहाँ पर हमारे पास ये सरफेस होती है और इस सरफेस की एक जो लेंथ होगी, लेंथ वो इतनी ही लंबी होगी इस तरीके से, तो इसके ऊपर कुछ इस दिशा में फोर्स लग रहा होगा। तो यहाँ पर देखो मैं ऐसे लिखूंगा कि भाई हमारे पास इस सरफेस पे फोर्स लग रहा होगा ऐसे, और ये जो फोर्स लगेगा इसकी वैल्यू हो जाएगी क्या होगी, surface tension T times length L.
और एक और इंटरेस्टिंग चीज़, यहाँ पर एक्चुअली वो दिखती है हमें पतली सी फिल्म है, लेकिन आप उसको जूम इन जब करके देखोगे तो हमारे पास एक्चुअली बीच में कुछ पानी होता है, ऊपर एक सरफेस होती है, नीचे एक सरफेस होती है। हमेशा कितनी भी थिन आपके पास फिल्म हो उसको हमेशा ऐसे ही देखना, हमारे पास ऊपर एक सरफेस होगी, नीचे भी एक सरफेस होगी। तो जो नीचे वाली सरफेस होगी वो कुछ अलग थोड़ी ना है, वहाँ भी इस तरीके से फोर्स लग रहा होगा जो होगा surface tension टाइम एल। तो भाई मैं बोल सकता हूँ हमारे पास ये जो रॉड थी इसके ऊपर एक फोर्स ऐसे लग रहा था, दूसरा फोर्स भी ऐसे लग रहा था, है ना, ये दोनों फोर्सेस लग रहे हैं। हम बोल सकते हैं भाई इसके ऊपर जो एफ नेट लग रहा होगा वो हो जाएगा two times surface tension time L. तो बहुत सारी बात तो surface tension में हमें ये समझना होता है कौन सी लाइन को कंसिडर किया है, और आधी गलतियाँ कहाँ हो जाती हैं। हम समझ लेते हैं ये तो थिन फिल्म थी, एक ही सरफेस है। नहीं भाई, थिन फिल्म है यानी कि हमारे पास दो सरफेसेस हैं, एक ऊपर एक इस तरीके से नीचे, और इस तरीके से फोर्सेस लगते हैं। अब इस पे बेस्ड और कॉन्सेप्चुअल चीज़ें देखते हैं किस तरीके से बबल काम करता है, ड्रॉप काम करती है। आगे चलते हैं। A thin liquid film formed between a U-shaped wire and a light slider supports a weight of 1.5 into 10 raised to power minus 2 Newton. The length of the slider is 30 centimeter and its weight is negligible. तो हमारे पास ये लेंथ दे दी है, इसका वेट नेग्लिजिबल है। The surface tension of the liquid film is. तो अब देखो यहाँ पर क्या हो रहा होगा, हमारे पास कुछ फोर्स तो ये नीचे, यहाँ पे एक रॉड है उसको ये नीचे खींचने की कोशिश कर रहा है, एम जी इस पे फोर्स लग रहा होगा, लेकिन ये नीचे नहीं आ रहा है ना, ये सपोर्ट किया हुआ है इसको, वेट को किसने सपोर्ट किया है भाई यहाँ पे, यहाँ पे surface tension ने इस पे फोर्स लगा रखा होगा, ऊपर की तरफ surface tension का फोर्स होगा। बहुत ही अच्छा सा सवाल है, आपको surface tension की वैल्यू बतानी है। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है डी। सॉल्व करते हैं कैसे। देखो यहाँ पे फिर से मैं एक डायग्राम आपको दिखाना चाहूँगा। ये जो हमारे पास रॉड है, इस तरीके का स्लाइडर है या वायर है, आपको जो भी बोलना है, इसी का क्रॉस सेक्शन देखोगे तो आपको ऐसा दिखाई देगा। यहाँ पर हमारे पास एक सरफेस इस तरफ है और दूसरी सरफेस पीछे की तरफ होगी। दोनों सरफेसेस के कारण हमारे पास यहाँ पर जो लेंथ एल है इस तरीके से उस पर फोर्स लगेगा। यहाँ पर हमारे पास फोर्स लगा होगा इस तरीके से एफ, यहाँ पर भी हमारे साथ फोर्स लग रहा होगा इस तरीके से एफ। दोनों ही एफ की जो वैल्यू होगी वो होगी surface tension times length L, जहाँ पर हमारे पास जो लेंथ एल है वो इस तरीके से ये है। अब देखो हमारे पास फोर्स बैलेंस करना है तो हमें करना होगा M G is equal to two times surface tension times L, है ना, टू एफ के बराबर है। और यहाँ से हमारे पास आ जाता है एम जी की वैल्यू दी है one point five into ten raise to power minus two newton is equal to two times surface tension मुझे पता करनी है। लेंथ कितनी दी हुई है मुझे थर्टी सेंटीमीटर, ऐसा यूनिट में आऊँगा तो मेरे पास वैल्यू कितनी हो जाएगी पॉइंट थ्री इस तरीके से।
पॉइंट थ्री से वन पॉइंट फाइव कितनी बार कट जाता है, फाइव टाइम्स। और हमारे पास surface tension की जो वैल्यू हो जाती है वो हो जाती है two point five into ten raise to power minus two. और यहाँ पर हमारे पास इसकी यूनिट भी आ जाती है। Surface tension क्या होता है, फोर्स पर यूनिट लेंथ। तो ये आने वाला है हमारे पास क्या, newton per metre. D becomes our correct answer. Surface tension में कुछ क्वेश्चन ऐसे पूछे जाएंगे, जैसे मान लो हमारे पास इस तरीके से एक ऑब्जेक्ट है, ये तैर रही है पानी के ऊपर, ये डूब नहीं रही है क्योंकि Surface tension. तो ऐसे एग्जाम्पल क्या होते हैं, आपने देखा होगा पानी की सरफेस पर मच्छर तैर रहा होता है। कैसे तैर लेता है मच्छर? तो मच्छर के पैर का क्रॉस सेक्शन कुछ ऐसा ही होता है, मच्छर पानी के ऊपर पैर रखता है और सरफेस एक सरफेस है तो वो उसके लिए ऐसे काम करती है, यार वो गद्दा है वो उसको अंदर आने ही नहीं देती। एक्चुअली में क्या हो रहा होता है, मान लो हमारे पास इस तरीके से कोई ऑब्जेक्ट है, इसके ऊपर फोर्सेस क्या लग रहे होंगे भाई, इसके ऊपर नीचे की तरफ फोर्स लग रहा होगा इस तरीके से एम जी, ठीक। अगर ये नीचे नहीं आ रहा है यानी कि इसके ऊपर फोर्सेस सारे बराबर हैं। अब यहाँ पर देखो इसके ऊपर फोर्सेस दूसरा कौन सा लग रहा होगा, एक लग रहा होगा इसके ऊपर बॉयंट फोर्स लग रहा होगा, ठीक है, तो उसको भी बना देते हैं यहाँ पर भाई हमारे पास ये बन गया एफ बॉयंट, लेकिन साथ में इसमें एक Surface tension का भी फोर्स लग रहा होगा। किस तरीके से लगेगा Surface tension का फोर्स, इसको विजुलाइज करने की कोशिश करो। हमारे पास यहाँ पर इस तरीके से एक लेंथ है जो पूरी की पूरी इसके चारों तरफ है और सरफेस उसको ऊपर यहाँ पर इस तरीके से फोर्स लगाएगी ऐसे, है ना। यहाँ पे पानी इस तरीके से थ्री डायमेंशनल में आप इसको फील करने की कोशिश करो। जैसे यहाँ पर एक सरफेस है, सरफेस इसको ऊपर की तरफ खींच रही होगी, सरफेस में तो आपस में ऐसे फोर्सेस लगते हैं, यहाँ पे सरफेस इस तरीके से बेंड हो जाती है और हमारे पास सरफेस ऊपर की तरफ टेंशन का फोर्स लगता है इस तरीके से ऐसे, और वो पूरे में इस तरीके से लग रहा होगा, पूरे थ्री डायमेंशन में इस तरीके से फोर्स लग रहा होगा, ठीक है। Surface tension का फोर्स कितना हो जाएगा, Surface tension का फोर्स होता है, देखो हमारे पास एफ Surface tension है ना, एफ Surface tension, उसकी वैल्यू हो जाती है Surface tension जो कि कांस्टेंट है मल्टीप्लाइड बाई लेंथ। इस केस में वो लेंथ कितनी है, वो है हमारे पास two pi r, two pi r इस तरीके से मैं लिख सकता हूँ। और अगर मुझे कोई फोर्सेस बैलेंस करने के लिए बोलेगा तो मैं क्या बोलूँगा भाई, M G is equal to force buoyant plus T into two pi r. इस तरीके का क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। सेम चीज़ अब देखो मेरे लिए ज्योमेट्री यहाँ पर बदल दी गई है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास कुछ इस तरीके से आप अब विजुअलाइज करने की इसको कोशिश करो, Surface tension किस सरफेस के अलोंग लग रही है। तो हमारे पास ये कुछ लेंथ है, यहाँ पर सब जगह ऊपर की तरफ फोर्स लग रहा होगा। Surface tension अगर मैं ड्रॉ करूँ तो इस तरीके से, है ना। यहाँ पर सभी जगह इस तरीके से हमारे पास फोर्सेस लग रहे होंगे। ऑलराइट, यहाँ पर अब मैं अब की बात सिर्फ Surface Tension के फोर्स को लिखता हूँ। Force due to surface tension, उसको मैं क्या लिख सकता हूँ, वो होता है देखो भाई हमारे पास Surface Tension का कांस्टेंट मल्टीप्लाइड बाय लेंथ। अब लेंथ कैसे लिखी जाएगी, तो देखो ये है मेरे पास रेडियस आर, ये भी है मेरे पास रेडियस आर, सिमिलरली पीछे भी होगा एक रेडियस आर और यहाँ पे भी होगा एक रेडियस आर, तो फोर टाइम्स तो मेरे पास आर हो गया, फोर टाइम्स आर हो जाएगा। और फिर हमें मान लो यहाँ पर लेंथ दी हुई है कि भाई ये जो सिलेंडर था उसकी लेंथ थी एल, तो एक लेंथ यहाँ जा रही है, दूसरी लेंथ यहाँ जा रही है, तो इसमें हो जाएगा हमारे पास प्लस टू एल। इस तरीके से हम Surface Tension का फोर्स लिख सकते हैं। फिर आप इसको एम जी और हमारे पास जो बॉयंट फोर्स लगता है उससे अगर इक्वेट करना चाहो तो इक्वेट करके उससे आप आंसर निकाल सकते हो। खास बात क्या है, हमें दिखाई देना चाहिए भैया कौन सा हिस्सा है जो इस तरीके से डूबा हुआ है, उसमें सरफेस इस तरीके से फोर्स लगा रही होगी और वही हमारा आंसर बन जाता है Surface Tension का। ये जो छोटा सा वीडियो आपने देखा, एक छोटा सा पार्ट है प्यारे से सुंदर से कलरफुल से क्रैश कोर्स का, जिसमें हमने 11th और 12th के सारे टॉपिक्स को Colourful Notes के साथ में और बहुत सारे PYQs के साथ में समझा है। Link is in the description, वहाँ पे आपको स्ट्रक्चर्ड तरीके से सारे वीडियोस मिल जाएंगे, उसको ज़रूर देखो। और साथ में आपको मिल जाएंगे कलरफुल पीडीएफ जो लास्ट मिनट रिवीजन में आपकी बहुत काम आने वाली है। सब कुछ डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जल्दी जल्दी से चीज़ें ले लो। हम मिलते हैं फुल कोर्स में।